आज हम बात करेंगे, चेक्टर फर्स्ट, रिवीव अप कंप्पूटर विशिट, तो हमारा सबसे पहला जो टॉपिक है, कंप्पूटर, तो हम जाने नहीं कंप्पूटर कलगा, वट इस कंपूटर, तो कंप्पूटर जो डेविशन है, वो यह है, कि कंप्पूटर इस एन च जो टॉपिक है, वो यह है, किस द्वारा इन कुछ द्वारा इस एन प्रोसेशिंग एट के र हम जाने पाद मेंके बाद फिर्गु की शाहता से, में क्या देता है, आंप्पूटल इस के द्वारा, तो इसका मतलब कंप्पूटर इंपूटल लेता है, द्वारा इस दौ और CPU की help से हमें data को process करने के बार ठीक है तिर आमें वो data को क्या करता है process करने के बाद आंसर देता है तिर वो हमें output device की ज़रे हमें result पर देता है अब इसको एक और इसकी definition है एक computer is an electronic device that accepts data जो ना एक computer electronic device है जो data को accept करता है and instruction और instruction को करता है process is the accepted data फिर उसके बाद क्या करता है उसको data को process करेगा based on the instruction जो जो हमने instruction दिये उन instruction के according receive to produce, produce desired results known as information और जो हमें जो पुड़ा हो produce करने के बाद हमें जो data देगा फिर वो हमाले क्या बन जाएगी information तो यह computer की definition है यह दोलों definition है चाहे यह लिख सकते हो या पर यह लिख सकते है इसका मतलब इस finger के according समस्ते है input दिया कर ले हमने फिर वो process हुआ और पिर आमे क्या मिला output यही computer की definition thank you